दोस्तों नमस्कार, आप सभी तमाम दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों बड़ी खबर निकल के आ रही है और आप लोगों को पूरी जानकारी देंगे। कच्चे कर्मचारियों के संबंध में एक खबर है, वैक्सीनेटर सहायक भी ध्यान दें, उनके लिए भी बड़ी सूचना है 2023 के लिए। सैलरी से संबंधित अपडेट है, बड़ी खबरें हैं और कच्चे कर्मचारियों के पक्के होने के आसार, जिनमें कई विभागों के कर्मचारियों को किया जा सकता है पक्का। पचास हज़ार से ज़्यादा कर्मियों का ब्यौरा सरकार ने किया तलब। दोस्तों बड़ी बड़ी खबरें बताएंगे, पूरी खबर बताएंगे विस्तार से, कब से ये लागू होगा और कब से मिलेगा इसका फ़ायदा। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों हम तो बार बार यही कहते हैं आप लोगों से कि भाई सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, और ताकि आप लोगों को ऐसे ही जानकारियाँ मिलती रहें। और लगातार जो है हम दिन में वैसे भी कम वीडियो बना पाते हैं, तो जो भी जानकारियाँ होती हैं वो देने का आपका प्रयास करते हैं। तो इसके लिए जो है क्षमा चाहते हैं आप लोगों से कि वीडियो कम आ रहे हैं चैनल पर। और दोस्तों बहुत सारे लोगों को मैं बता दूं कि जो क्विज आप पूछते हैं उसके सही जवाब भी बहुत सारे लोग देते हैं, तो उनका जो है नाम भी जो है हम लिख रहे हैं और जिस दिन गिव अवे होगा उनको इनाम भी पुरस्कृत किया जाएगा उन सभी को, और उनको इसकी सूचना उन्हें जो है दे दी जाएगी। तो दोस्तों चलिए आज का भी सवाल पूछ लेते हैं, उसके बाद बताएंगे न्यूज़ के बारे में। दोस्तों वैक्सीनेटर सहायक पशुपालन विभाग के कर्मचारी हमारे चैनल को जो भी देखते हैं उनसे आज का सवाल ये है कि इकहत्तर और इकसठ कितने होते हैं। दोस्तों पाँच सेकंड के अंदर आपको जोड़ के जवाब देना है ईमानदारी के साथ। अगर आप ईमानदारी के साथ जवाब देंगे तभी आप जीत सकते हैं। दोस्तों बेईमानी करके जीतेंगे, कैलकुलेटर से जोड़ेंगे तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होता। दोस्तों फिर से सुन लीजिए, इकहत्तर और बहत्तर बासठ कितने होते हैं ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं, बढ़ते हैं दोस्तों खबर की तरफ। इसमें एक पेपर आया है, देखिए पेपर में लिखा गया है कि कच्चे कर्मचारियों के पक्के होने के आसार। हिंदुस्तान की खबर है, पचास हजार कर्मियों का ब्यौरा सरकार ने किया तलब, सफाई कर्मियों को मिलेगा जोखिम। और कुछ देखिए छोटा सा लिखा है, साफ नहीं हो पा रहा है, भत्ता शायद है, जोखिम भत्ता, हाँ जोखिम भत्ता सफाई कर्मचारियों को लिखा गया है इसमें। तो दोस्तों आप बताइए कि किस विभाग के कर्मचारी हैं और क्या समस्याएं हैं आपकी, वो आप कमेंट बॉक्स में नीचे बता दें ताकि आपको भी पूरी समस्या का जो है उसको हम उठा सकें अपने चैनल के माध्यम से। मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो के साथ, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और इस वीडियो में इतनी ही जानकारी, बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।